नमस्कार, nagpur HULCHAL में आपका स्वागत है। तो आइए नजर डालते हैं nagpur की विविध हलचल पर।
Lions Club of Nagpur Orange City अपने अभिनव सामाजिक कार्य के लिए जाना जाता है। ऐसा ही एक अभिनव सामाजिक कार्य क्लब के पिंटू मेहाडिया और परेश इटकेलवार ने उनकी बेटी खुशी और भुवी का जन्मदिन मनाकर किया। दीनदयाल थाली केंद्र मेडिकल कॉलेज में अन्नदान देकर बच्चियों का जन्मदिन मनाया गया। इस अन्नदान कार्यक्रम में लॉयंस क्लब के मेंबर तथा विधायक मोहन मते अध्यक्ष रूप में उपस्थित थे और Atul Dhage zone chairman Lions Club of Nagpur मुख्य अतिथि के रूप में उपस्थित थे। Lions Club of Nagpur Orange City के अध्यक्षा अरुणा सोलव ने उपक्रम के बारे में जानकारी दी। विधायक मोहन मते ने दोनों बच्चियों को आशीर्वाद देते हुए क्लब द्वारा किए जा रहे कार्यों की सराहना की। क्लब की ओर से एमजीएफ पिंटू मेहाडिया, पूर्व अध्यक्ष प्रवीण पवार, परेश इटकेलवार, राजू नानोटकर, पूर्व अध्यक्ष Manisha Pawar, Lions Club of Nagpur Orange City के अन्य सदस्य कार्यक्रम में उपस्थित थे। इस अन्नदान कार्यक्रम में पिंटू मेहाडिया और परेश इटकेलवार ने मिलकर 75 किलो आटा, एक कैन तेल, 75 किलो चावल, 25 किलो दाल, 48 किलो प्याज, 40 किलो आलू और 300 रसगुल्ले देकर अन्नदान किया। इसके पश्चात खुशी और भुवी ने अपना जन्मदिन मनाया। दयानंद आर्य कन्या महाविद्यालय में सरोजिनी देवी नायडू के जयंती के उपलक्ष्य में राष्ट्रीय महिला दिवस उत्साह के साथ मनाया गया। कार्यक्रम के शुरुआत में छात्राओं ने सरोजिनी नायडू के जीवन पर प्रकाश डाला और उनकी काव्य रचनाएं सुनाई। प्राचार्य डॉक्टर श्रद्धा अनिल कुमार ने अपने अध्यक्षीय भाषण में कहा कि छात्राओं को महापुरुषों की जीवनी का स्वाध्याय करना चाहिए और उनके विचारों को अपने जीवन में अपनाने से ही अपने जीवन में उल्लेखनीय प्रगति कर सकते हैं। रवीना टेम्भुर ने आंचल कटौते, आंचल शिवसागर ने सरोजिनी देवी के जीवनी पर काव्य रचनाएं पढ़ी। कार्यक्रम का संचालन डॉक्टर चेतना पाठक ने किया तथा डॉक्टर इंदु ममतानी ने आभार प्रदर्शन किया। कार्यक्रम में छात्राओं ने बड़ी संख्या में हिस्सा भी लिया। गोविंदलाल हीरालाल कनोजे बहुउद्देशीय संस्था की ओर से 14 फरवरी को न्यू नंदनवन स्थित ऋषिकेश सभागृह में मातृ पितृ दिवस के अवसर पर प्रभाग 30 व 31 के वरिष्ठ नागरिकों का सत्कार किया गया। कार्यक्रम आयोजिका एवं संस्था अध्यक्ष राजश्री मांडलकर ने बताया कि उक्त कार्यक्रम का उद्देश्य वरिष्ठ नागरिकों का सम्मान करके उनका आशीर्वाद पाना था। सत्कार समारोह में प्रमुख अतिथियों के रूप में पूर्व nagpur के विधायक कृष्णा खोपड़े, पार्षद व मनपा में विपक्ष के नेता तानाजी वनवे, मालू वनवे, पार्षद व पूर्व उप महापौर किशोर कुमेरिया, पार्षद हरीश दिकोंडवार, पार्षद दिव्या धुर्डे, पूर्व पार्षद प्रशांत धवड़ आदि उपस्थित थे। प्रास्ताविक भाषण अध्यक्ष राजश्री मांडलकर ने दिया। इस अवसर पर प्रभाग 30 व 31 के अनेक बुजुर्ग नागरिकों व महिलाओं का सत्कार उपस्थित अतिथियों के हस्ते शॉल व श्रीफल देकर किया गया। इन वरिष्ठ नागरिकों ने राजश्री मांडलकर के समाज सेवा के कार्यों को देखते हुए उन्हें प्रभाग 30 से मनपा चुनाव में प्रतिनिधित्व देने की मांग की। मंचसीन अतिथियों ने अपने संबोधन में मातृ पितृ दिवस के मौके पर मंडालकर द्वारा आयोजित इस कार्यक्रम की सराहना की। अपने अध्यक्षीय संबोधन में विधायक कृष्णा खोपड़े ने इस आयोजन की प्रशंसा करते हुए कहा कि ऐसे कार्यक्रमों का आयोजन करना वर्तमान समय की आवश्यकता है।
संत श्री मधुसूदन बापूजी की प्रेरणा से कोविड से बचाव के लिए प्रार्थना के रूप में nagpur में चल रही भागवत कथा में बुधवार को भगवान राम और भगवान श्री कृष्ण के जन्म पर प्रवचन दिया गया। दामोदर प्रभु जी ने भगवान के अवतरण पर चर्चा की। इसके अलावा उन्होंने भगवान के प्रति शरणागति पर जोर दिया, जिसमें उन्होंने राजा बलि की कथा सुनाई, जो स्वयं दैत्यकुल में जन्मे थे, फिर भी भगवान के शरणागत हुए और भगवान के प्रति उन्होंने अपने आप को समर्पित कर दिया। इसलिए जिस हाल में भगवान रखे सदा खुश रहकर भगवान का धन्यवाद करके उनकी भक्ति करनी चाहिए। इससे निस्वार्थ भक्ति और शरणागति देखकर भगवान हम पर भी उतने ही प्रसन्न होंगे। इस प्रकार भक्तों ने भगवान के जन्मोत्सव का खूब आनंद लिया। इसके पश्चात माखन, मिश्री एवं खिलौनों का वितरण भी किया गया। प्रतिदिन की तरह अंत में महाप्रसाद का आयोजन किया गया। आज भागवत कथा का पांचवा दिन है। आज भगवान कृष्ण की बाल लीलाओं का वर्णन किया जाएगा, जिसमें गोवर्धन पर्वत की झांकी, छप्पन भोग का भी वर्णन किया जाएगा। nagpur की सांस्कृतिक एवं सामाजिक संस्था सिंधुड़ी यूथ विंग व सिंधुड़ी अखबार की ओर से आयोजित ऑनलाइन वेबिनार सितारा कलाजा अत्यंत रोचक रहा। nagpur के अग्रणी साधना सहकारी बैंक लिमिटेड द्वारा संस्थापक अध्यक्ष कर्मयोगी अर्जुनदास कुकरेजा की स्मृति में प्रायोजित इस कार्यक्रम को देश विदेश के दर्शकों ने तहे दिल से सराहा। डिजिटल पार्टनर रुद्रेश डिजिकॉम था। आमंत्रितों में व फिल्मों के अभिनेता परमानंद कुकरेजा और चांदूलाल गोपानी समेत कई मान्यवर शामिल थे। प्रारंभ में सिंधी रंगमंच के वरिष्ठ कलाकार व लेखक, अभिनेता, अनुवादक किशोर लालवानी ने समस्त कलाकारों का परिचय देते हुए कला के क्षेत्र में उनके अप्रतिम योगदान का उल्लेख किया। उनके चुनिंदा छायाचित्र और वीडियो भी दिखाए गए। कलाकारों ने अपने रोचक संस्मरण सुनाए। सिंधुड़ी के संस्थापक एवं वरिष्ठ रंगकर्मी एवं निर्देशक तुलसी सेतिया ने महेश कुमार शर्मा के साथ शुरू हुए अपने रेडियो तथा रंगमंच के सफर की प्रदीर्घ जानकारी देते हुए सिंधी सांस्कृतिक व सभ्यता के संगोपन की प्रतिबद्धता दोहराई। उन्होंने पुराना संस्मरण साझा करते हुए बताया कि वर्तमान में हिंदी फिल्मों के अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त लेखक निर्देशक राजकुमार हिरानी के साथ रेडियो पर महेश कुमार शर्मा द्वारा लिखित निर्देशित हिंदी नाटक चंदा गले का फंदा में सहभागी होना उनके लिए गौरव की बात रही। भारत के अग्रणी किचन उपकरण ब्रांड टीटीके प्रेस्टीज ने हाल ही में सुपर सेवर ऑफर पेश किया है, जिसमें उपभोक्ताओं को जी भरकर खरीदारी करने और आकर्षक डील्स तथा छूट पाने का मौका मिलता है। 28 फरवरी 2022 तक चल रहा ये अभियान घर पर खाना पकाने वालों को नए साल की शुरुआत का जश्न शानदार छूट के साथ सटीक मौका दे रहा है। इसके तहत मिलने वाले ऑफर्स में उपभोक्ता किचन स्टार्टर कॉम्बी पर 40% छूट पा सकते हैं। इसमें कुल पाँच हजार रुपए दाम वाला 5 लीटर का एक पॉपुलर स्वच्छ प्रेशर कुकर, बिना ढक्कन का 3 लीटर का एक पॉपुलर स्वच्छ प्रेशर कुकर, एक ओमेगा सिलेक्ट प्लस तवा और Omega select plus frying pan मिल रहा है। अब ये पैक 40% छूट के साथ केवल तीन हजार रुपए में खरीदा जा सकता है। अब ये पैक 40% छूट के साथ केवल तीन हजार रुपए में खरीदा जा सकता है और उसके साथ तीन हजार रुपए कीमत का 5 लीटर का popular stainless steel pressure cooker बिल्कुल मुफ्त दिया जा रहा है। ये पेशकश रीगल मिक्सर ग्राइंडर पर भी है।
कल्पतरु बुद्ध विहार कौशल्या नगर कुकड़े लेआउट में माघ पूर्णिमा के अवसर पर महापरित्राण पाठ 1250 दीप प्रज्वलित कर भिक्षु संघ की पावन उपस्थिति में की गई। ये पाठ रात भर चलता रहा, पूरा परिसर मंगल गाथाओं से गूंजित होता रहा। दूसरे दिन उपासक उपासिकाओं की ओर से संघदान सुबह 11 बजे किया गया, जिसमें समस्त भिक्षु संघ को भोजन दान व अन्नदान अर्पित किया गया। भंते प्रियदर्शी ने सभी उपासक व उपासिकाओं व भिक्षु संघ का आभार माना है और सभी को शुभकामनाएं दी हैं। हनुमान मंदिर सेवा समिति के अध्यक्ष राम कुमार गुप्ता एवं उत्तर भारतीय के मसीहा एवं ट्रांसपोर्ट संघ के अध्यक्ष डीबी सिंह के हाथों हनुमान मंदिर का भूमि पूजन किया गया। इस अवसर पर समिति के सभी सदस्य खेमराज पटले, पांडुरंग बोरकुटे, बादल शिवनकर, गिरधारी वाड़ी भस्मे, रामेश्वर गायकवाड़, विशाल पटले, श्याम हेडाऊ, गाजू गुरव, सुमेश नायडू, रुपेश कलसे, राजेश राठौड़, रमेश भगत, काशी प्रसाद साहू, अनिकेत मोटघरे, महेश हटवार, मुकेश सोनेकर, नितेश खंडालकर, गणेश नरट, घनश्याम शिवनकर आदि उपस्थित थे। तारक मेहता का उल्टा चश्मा फेम जेठालाल दिलीप जोशी का वीडियो कॉल अचानक रामानुज फाफड़ा के संचालक भावेश दोषी को मुंबई से आया। दरअसल हर अभिनेता का कोई ना कोई फैन चाहने वाला होता है। उसी क्रम में सोनी सब चैनल पर आने वाला मशहूर कार्यक्रम तारक मेहता का उल्टा चश्मा के मुख्य अभिनेता दिलीप जोशी यानी कि जेठालाल के nagpur निवासी भावेश दोषी बहुत बड़े फैन हैं। भावेश दोषी अपनी दुकान में जेठालाल की फोटो वाली टी शर्ट रोज पहनते हैं। कुछ दिन पहले अचानक भावेश को मोबाइल पर जेठालाल दिलीप जोशी का अचानक वीडियो कॉल मुंबई से आया। दिलीप जोशी ने भावेश दोषी को बधाई देते हुए मुंबई आने का न्योता दिया। भावेश दोषी का धारस्कार रोड पर रामानुज फाफड़ा सेंटर है और nagpur में फेमस फाफड़ा जलेबी, कोकोनट पेटीज, खांडवी, चोड़ा फल्ली और मुख्य रूप से पपीते की चटनी बड़ी मात्रा में वे बेचते हैं। आज 15 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के सभी नागरिकों का कोविशील्ड का टीकाकरण nagpur महानगर पालिका के साथ साथ सरकारी केंद्रों पर होगा। टीकाकरण का समय शाम के 5 बजे तक होगा और टीकाकरण के लिए ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों पद्धतियों से पंजीकरण किया जा सकता है। इसी तरह ड्राइव इन वैक्सीनेशन केंद्रों पर भी 15 वर्ष और 45 वर्ष से अधिक आयु के सभी नागरिकों को कोविशील्ड के जरिए टीकाकरण किया जाएगा। ये जानकारी चिकित्सा स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर संजय चिलकर ने दी। इसी तरह 15 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के नागरिकों के लिए कोवैक्सीन का पहला और दूसरा dose medical college, doctor Baba Saheb Ambedkar अस्पताल, कामठी रोड व स्वर्गीय प्रभाकर दटके मनपा महाल रोग निदान केंद्र, एम्स आइसोलेशन अस्पताल इमामबाड़ा, इंदिरा गांधी अस्पताल गांधीनगर, मनपा स्त्री अस्पताल पांच पौली और प्रगति हॉल दिघोरी में उपलब्ध है।
श्री विश्वकर्मा जयंती उत्सव का हर साल की तरह इस साल भी कार्यक्रम आयोजित किया गया। इस कार्यक्रम में प्रमुख अतिथियों के तौर पर महापौर दयाशंकर तिवारी, विधायक कृष्णा खोपड़े, विधायक विकास कुंभारे, प्रमोद पेंडके, श्रीकांत आगलावे, रमन पैगवार, विशाल बड़गे आदि मान्यवर उपस्थित थे। मान्यवरों ने विश्वकर्मा परिवार की होनहार बालिका सृष्टि शर्मा को लिम्बो स्केटिंग क्षेत्र में छठी बार Guinness book of world record में अपना नाम दर्ज करवाने पर सम्मानित किया। महापौर ने विश्वकर्मा जयंती के अवसर पर कामगिरी के महत्व पर प्रकाश डाला। उन्होंने सभी श्रद्धालुओं को शुभकामनाएं भी दी। कार्यक्रम में समिति के सभी सदस्यगण उपस्थित थे। सभी की उपस्थिति में प्रभु विश्वकर्मा का पूजन, हवन व भव्य महाप्रसाद का आयोजन किया गया। इस अवसर पर उमेश प्रधान, सुरेंद्र यणस्कर, सतीश भूरे, नीलेश सतीबावणे, कांति वाघेला, प्रदीप पांचाल, अर्जुन शर्मा, मोहन विश्वकर्मा, विनोद शर्मा, रामलल्लू विश्वकर्मा, गजानन गोलाइत, रवि गोलाइत, आदित्य प्रधान, हेमंत प्रधान, भावेश खाम्बायता, विजय तावड़ा, कृष्णा पिंपलकर, योगेंद्र शर्मा, प्रवीण मकवाना, सुनील प्रधान, दयाराम मारू, राकेश मकवाना, पवन विश्वकर्मा, मनीष पराय, राहुल बलानसे, गणेश कोहले, रवि कोहले, कृष्णा कोहले, मोनू पराय आदि उपस्थित थे। प्रादेशिक परिवहन अधिकारी nagpur ग्रामीण, लॉयंस क्लब ऑफ nagpur एवं नासिक राव तिरपुड़े ब्लड बैंक के संयुक्त तत्वावधान में प्रादेशिक परिवहन कार्यालय nagpur ग्रामीण में आयोजित भव्य रक्तदान शिविर में स्थानीय नागरिकों का भव्य प्रतिसाद रहा। सुबह 11 बजे शुरू हुए शिविर में शाम 6 बजे तक अठानवे लोगों ने स्वैच्छिक रक्तदान किया। शुरुआत टेकानाका निवासी अंशुल विशाल जायसवाल एवं सहायक प्रादेशिक परिवहन अधिकारी स्नेहा राजू मेंढे, लॉयंस क्लब के जनसंपर्क अधिकारी विनीत सोंधी द्वारा रक्तदान करते हुए की गई। कार्यक्रम स्थल पर आयोजित कार्यक्रम में लॉयंस क्लब इंटरनेशनल के वाइस प्रेसिडेंट बलबीर सिंह विज बतौर मुख्य अतिथि एवं उप प्रादेशिक परिवहन अधिकारी अहमद ने कार्यक्रम की अध्यक्षता की। कार्यक्रम की प्रस्तावना सहायक प्रादेशिक परिवहन अधिकारी शांताराम फांसे ने की। उन्होंने सड़क सुरक्षा अभियान की शुरुआत की घोषणा भी की एवं सड़कों पर होने वाले दुर्घटनाओं के दौरान रक्त की आवश्यकता क्या होती है इसके बारे में उपस्थित लोगों को अवगत कराया। साथ ही नागरिकों से अपील की गई कि ज्यादा से ज्यादा संख्या में आकर वे रक्तदान करें। इस अवसर पर लॉयंस क्लब के पूर्व अध्यक्ष चेतन मारवाहा को 113 बार स्वैच्छिक रक्तदान करने पर शॉल एवं श्रीफल देकर सम्मानित किया गया। बुधवार शाम को करीब 6 बजे पुलिस को जानकारी मिली कि एक व्यक्ति रामदास पेठ स्थित आईसीआईसीआई बैंक में बंदूक लेकर घुसा है और बैंक कर्मियों को धमका रहा है। जानकारी मिलते ही हंगामा मच गया। पुलिस के आने तक बैंक में मौजूद लोगों ने उसे ही दबोच लिया। पता चला कि उसके पास की बंदूक नकली है और वह दरअसल एक मानसिक रोगी है। उसका नाम दलवा मेठी वाड़ी निवासी गुणवंत पुरुषोत्तम काले, उम्र 41 है। प्राप्त जानकारी के अनुसार गुणवंत अपने आप को पूर्व सैनिक बता रहा था और वह मानसिक रूप से बीमार है।
उसे शक था कि उक्त बैंक ने उसके खाते में जमा रकम की धोखाधड़ी की है। तब से वह बदला लेने का सोचता रहता था। बताया गया कि पिछले तीन चार दिनों से हर दिन बैंक में आ रहा था, लेकिन बैंक कर्मियों द्वारा उचित व्यवहार न होने से वह नाराज था। इसी गुस्से में वह शाम करीब छह बजे बैंक पहुंचा और अपने पास रखी बंदूक निकाल ली। यह नजारा देखकर वहां हंगामा मच गया, लेकिन कुछ देर में ही सिक्योरिटी गार्ड और बाकी लोगों ने उस पर काबू पा लिया और पुलिस को सूचित किया। पुलिस टीम ने आकर उसे गिरफ्तार कर लिया है। शहर में बिना मास्क घूम रहे गैर जिम्मेदार लोगों पर मनपा की ओर से नियमित रूप से कार्रवाई की जा रही है। बुधवार को मनपा की एनडीएस टीम ने बिना मास्क घूम रहे 45 लोगों पर कार्रवाई करते हुए बाईस हजार पाँच सौ रुपये का जुर्माना वसूल किया है। पिछले कुछ महीने में एनडीएस ने पैंतालीस हजार से अधिक लोगों पर कार्रवाई करते हुए कुल मिलाकर दो करोड़ नौ लाख छह हजार रुपये का जुर्माना वसूल किया है। बुधवार को एनडीएस की टीम ने धरमपेठ जोन अंतर्गत आठ, हनुमान जोन अंतर्गत एक, नेहरू नगर जोन अंतर्गत अठारह, गांधीबाग जोन अंतर्गत तीन, लकड़गंज जोन अंतर्गत दस, आशीनगर जोन अंतर्गत तीन तथा मंगलवारी जोन अंतर्गत दो लोगों के खिलाफ कार्रवाई की है। ट्रैफिक पुलिस ने मोटर वाहन अधिनियम के विभिन्न धाराओं के अंतर्गत कुल मिलाकर 2830 वाहन चालकों पर कार्रवाई की और उनसे कुल मिलाकर दो लाख अट्ठासी हजार तीन सौ पचास रुपए का जुर्माना वसूला। इसी तरह मुंबई शराबबंदी अधिनियम के अंतर्गत छह मामलों में छह आरोपियों को गिरफ्तार किया गया और उनसे छब्बीस हजार रुपए का सामान जब्त किया गया है। इसके अलावा जुआ अधिनियम के अंतर्गत दो मामलों में दो आरोपियों को गिरफ्तार किया गया है और उनसे तीन हजार चार सौ रुपए का जुर्माना वसूला गया। उपरोक्त सभी ऑपरेशन संयुक्त रूप से nagpur सिटी पुलिस द्वारा किए गए थे। ट्रैफिक विभाग ने यह आह्वान किया है कि नागरिक वाहन चलाते समय वाहन से संबंधित सभी दस्तावेज अपने पास रखें।
भारी पैमाने पर फैल रहे प्रदूषण से मुक्त करने के लिए दुनिया में कई देश अपने अपने तरीकों से कार्य कर रहे हैं। इसी तरह maharashtra राज्य में भी पर्यावरण को बचाने हेतु एवं प्रदूषण मुक्त कराने हेतु कई संसाधन एवं अभियान चलाए जा रहे हैं, जिसमें माझी वसुंधरा अभियान एक मिसाल बनने जा रही है। माझी वसुंधरा अभियान के तहत कन्हान नगर परिषद की ओर से परिसर के सभी आठ प्रभागों में एक एक ब्रांड एम्बेसडर की नियुक्ति की गई है। यह ब्रांड एम्बेसडर माझी वसुंधरा के अंतर्गत आने वाले कार्यों के बारे में अपने अपने प्रभागों में अभियान चलाएंगे। कार्यों को समझाने हेतु कन्हान नगर परिषद में बैठक का आयोजन किया गया था। इस अवसर पर मुख्य रूप से नगराध्यक्ष करुणा अष्टनकर, मुख्याधिकारी संदीप बोरकर, नोडल अधिकारी संकेत तालेवार, प्रभागों के ब्रांड एम्बेसडर भारत पगारे, देवा चतुर, हरीश तिड़के, शमशेर पुरवले, मनोज बैसवार, शैलेश वैरागड़े उपस्थित थे। केंद्र सरकार के स्वच्छ भारत अभियान के तहत स्वच्छ सर्वेक्षण 2022 में नगर पंचायत हिंगना ने हिस्सा लेते हुए अपने शहर का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है, जिसमें नगर पंचायत हिंगना के ब्रांड एम्बेसडर प्रणाली रंदई और सागर काईखेड़े को बनाया गया है। इन दोनों ब्रांड एम्बेसडर प्रणाली और सागर को हिंगना नगर पंचायत के मुख्याधिकारी राहुल परिहार के हाथों ब्रांड एम्बेसडर का नियुक्ति पत्र दिया गया। हिंगना शहर को स्वच्छ, सुंदर और वाटर हार्वेस्टिंग से समृद्ध बनाकर देश और राज्य के लिए मिसाल बनाने का प्रयास किए जाने की बात मुख्याधिकारी परिहार ने कही। राष्ट्रीय कुष्ठ रोग निर्मूलन कार्यक्रम स्पर्श जनजागृति अभियान के तहत आज़ादी के अमृत महोत्सव के अवसर पर हिंगना तालुका स्वास्थ्य विभाग की ओर से 15 फरवरी 2022 को मैराथन दौड़ का शुभारंभ संत गाड़गे महाराज महाविद्यालय रायपुर हिंगना से हुआ। इस दौरान दिनेश भंग जिला परिषद सदस्य रायपुर, लीलाधर पटले, उदय मोगलेवार, डॉक्टर प्रवीण पड़वे, राजेश भूते, शरद वजरे व अन्य गणमान्य व्यक्तियों ने हरी झंडी दिखाकर मैराथन दौड़ की शुरुआत की। इस अवसर पर अनिल चरडे, रजत भोकरे, मुकुल बिलोरे, अशोक कुमरे, मनोज पुड़के, सागर कैकाड़े, उमेश निकम, प्रकाश भारद्वाज, गणेश कंगाले, किशोर वैद्य, सुनील महतकर, प्रशांत कोहड़े, प्रवीण टाकस, हेमंत बारसागड़े ने विशेष सहायता प्रदान की। इस मैराथन में करीब सौ रनर ने हिस्सा लिया। प्रतियोगिता के पुरुष समूह में प्रथम आनंद पासवान रहे, दूसरा स्थान महेश दरेकर को मिला, जबकि तीसरा स्थान जयेश गबने ने हासिल किया। महिला समूह में नंबर एक स्थान पर तेजस्विनी सलाम, दूसरे स्थान पर सची भिड़े, तीसरे स्थान पर नंदिनी जाधव रही। रामटेक विधानसभा क्षेत्र में औष्णिक विद्युत प्रकल्प स्थापित करने की कोशिश लगातार आगे बढ़ रही है। मुख्य अभियंता कोराड़ी के अधिकारियों की टीम बुधवार को प्रकल्प के लिए उचित और व्यावहारिक जमीन की तलाश करने रामटेक पहुंची। टीम ने ग्राम पंचायत पटगौरी क्षेत्र के मौजा पटगौरी का दौरा किया। यह प्रकल्प के लिए उचित और व्यावहारिक जमीन, पानी व रेल व्यवस्था, परिवहन सेवाओं की संभावना की समीक्षा की। टीम के साथ पंचायत समिति रामटेक के पूर्व उपसभापति उदय सिंह गज्जू यादव और उनके सहयोगी भी थे। गज्जू यादव बीते विधानसभा चुनाव में रामटेक क्षेत्र से कांग्रेस के उम्मीदवार रह चुके हैं। गज्जू यादव इस प्रकल्प को रामटेक विधानसभा क्षेत्र में लाने की कोशिश कर रहे हैं। उन्होंने ही इस संबंध में सबसे पहले राज्य के ऊर्जा मंत्री और nagpur के पालक मंत्री डॉक्टर नितिन राउत को पत्र लिखा था। उसके बाद पालक मंत्री के निर्देश पर अमल किया जा रहा है। कन्हान परिक्षेत्र में सामाजिक कार्यों में अग्रसर कार्य करने वाले युवा सामाजिक कार्यकर्ता शमशेर पुरवले एवं शिवशंकर चिंटू वाकुड़कर ने विष्णु लक्ष्मीनगर वाघधरेवाड़ी कन्हान में पिछड़े वर्ग के असहाय लोगों की मदद की। यह लोग झिल्ली प्लास्टिक चुनकर अपना जीवन यापन करते हैं। इसी समुदाय के दिलीप शेंडे का 16 वर्षीय बेटा सुनील दिलीप शेंडे हृदय रोग से पीड़ित था। पुरवले व वाकुड़कर ने चिकित्सा का खर्च वहन कर उनका सफलतापूर्वक ऑपरेशन करवाया। बच्चे का ऑपरेशन nagpur के किंग्सवे हॉस्पिटल में करवाया गया। हॉस्पिटल के डॉक्टर प्रणीत लाड़े, डॉक्टर सचिन कुथे, प्रतीक्षा जायसवाल के सहयोग से सफल ऑपरेशन किया गया। पुरवले वाकुड़कर ने क्षेत्र के सांसद, विधायक या क्षेत्र के किसी चर्चित समाजभावी संस्थाओं के सहयोग की अपेक्षा न करते हुए अपनी चैरिटेबल संस्था के तरफ से पीड़ित का सहयोग करते हुए सराहनीय योगदान दिया है।
तो nagpur हलचल में आज इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKB NEWS। नमस्कार।